नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष गुरु लाइव में एक बार फिर से। मित्रों, आज हम वही प्रश्नों का जवाब देंगे जो आपने छह बज के पैंतीस मिनट पर ज्योतिष गुरु की लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से साझा किए थे। तो शुरुआत करते हैं प्रश्नों को लेकर। अपने पहला प्रश्न हमारे साथ साझा किया है दीपेन प्रजापति ने। बहुत स्वागत है दीपेन जी आपका। और ये कह रहे हैं कि मेरी नौकरी कब लगेगी और कोई उपाय आप बताइए। देखिए दीपेन, जो आपका जन्मांक हमें यहां पर तैयार किया है, प्राप्त हुआ है, वो वृश्चिक लगन का है और मीन आपकी राशि है। तो वर्तमान समय में राशि से बारहवें घर में यानी कि शनि का गोचर है, तो आप पूर्ण रूप से साढ़े साती के प्रभाव में आ गए हैं। तो ऐसे में गुरु राहु का योग आपकी कुंडली के अष्टम भाव में और बुध और शुक्र की युति आपके एकादश भाव में नीच भंग राजयोग बना रही है। आने वाले सितंबर 2023 के बाद ही आपको नौकरी प्राप्ति होगी। तब तक आप प्रतिदिन सुबह के समय हनुमान चालीसा का पाठ करें और विशेष तौर पर शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष की सेवा आपको जरूर करनी है। तो दीपेन जी, आपको आपके प्रश्न का जवाब जरूर मिल गया होगा और फीडबैक अवश्य दीजिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं मित्रों। अगला प्रश्न हमसे किया है कृष्णा शर्मा ने। बहुत स्वागत है आपका। और ये कह रही हैं कि ये एयरफोर्स की प्रिपरेशन कर रहा हूं और यहां पर उनका ये एग्जाम पास होगा या नहीं। देखिए कृष्णा जी, यहां पर मीन लगन की पत्रिका, <clears throat> उच्च का शुक्र आपके लग्न में, बहुत ही उत्तम ये योग। पंचम भाव में उच्च का बृहस्पति, मंगल आपकी कुंडली में उच्च का एकादश भाव में, चंद्रमा आपकी कुंडली में तीसरे भाव में उच्च का, सूर्य आपकी कुंडली में उच्च का। कृष्णा जी, आप तो पत्रिका स्वयं ईश्वर से लिखवा कर लेकर आए हैं। सूर्य उच्च का, चंद्रमा उच्च का, गुरु उच्च का, मंगल उच्च का, पांच पांच ग्रह आपकी पत्रिका के अंदर उच्च के हैं। पास होने का बड़ा प्रबल योग यहां पर विद्यमान है। सिर्फ और सिर्फ आपको माथे पर केसर का तिलक करना है, भगवान विष्णु की आराधना करनी है, आपका कार्य हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं मित्रों। और अगला प्रश्न हमारे साथ साझा किया है श्वेता बिरहा ने। बहुत स्वागत है आपका। इनका प्रश्न भी जो है गवर्नमेंट सेक्टर में जाने को लेकर है, क्या फोकस करना चाहिए, प्रेम विवाह होगा या नहीं होगा। आपकी पत्रिका के अंदर गुरु और शनि की युति है। कुंभ लगन की आपकी पत्रिका, मीन आपकी राशि, राशि से बारहवें घर में वही शनि का गोचर। आप भी साढ़े साती के पूर्ण प्रभाव में हैं।
क्या करें भाई? देखिए, सूर्य और बुध की युति एक दशम भाव के अंदर है, बहुत ही ये उत्तम युति है, बृहस्पति से दृष्ट है, तो ऐसे में आपकी गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ आपको जरूर जाना चाहिए, नौकरी मिलने की प्रबल संभावना है। अब बात आपकी करते हैं फोकस की, आप फोकस्ड क्यों नहीं है? कुंडली के पंचम भाव में जिससे बुद्धि कुशाग्र होती है, बुद्धि एकाग्र होती है, वह भाव होता है कुंडली का पांचवां भाव, और उसी भाव के अंदर यदि राहु बैठ जाए तो बुद्धि को भ्रमित कर देता है, एकाग्रचित आप नहीं हो पाते हैं, फोकस्ड आप नहीं हो पाते। क्या करें? अपने मन और बुद्धि को एकाग्र करने के लिए देवी सरस्वती के स्तोत्र का पाठ करना शुरू कर दीजिए। एंग मंत्र का 108 बार सुबह या मध्य दोपहर के बाद शाम के समय आप जाप करिए, आपको लाभ मिलेगा। तीसरा आपका प्रश्न, क्या मेरा प्रेम विवाह सफल होगा? बिल्कुल भी सफल नहीं होगा, इस चीज को आप नोट कर लीजिए। माता पिता के अकॉर्डिंगली ही विवाह करिएगा तो संभावनाएं ज्यादा अच्छी रहेंगी दाम्पत्य जीवन को लेकर। तो श्वेता जी, आपको भी आपके प्रश्न का जवाब मिल गया होगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हमसे पूछा है ममता जी ने। ममता जी का भी बहुत स्वागत है। ममता जी हमसे प्रश्न पूछ रही हैं फिरोजाबाद से, गुरुजी हम नए घर में कब तक पहुंच जाएंगे उसके बारे में जानना है, और सेहत इनकी अच्छी नहीं रहती है। देखिए ममता जी, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि आप जो है वृश्चिक लगन की हैं और आपकी राशि वृषभ राशि है। राशि से बारहवें घर में स्वराशि के मंगल पर राहु का गोचर है, थोड़ा सा विलंब है। अक्टूबर 2023 के बाद आप अपने घर में पहुंच जाएंगे। रहा प्रश्न आपकी सेहत का, तो यहां पर लगन भाव का स्वामी मंगल छठे घर में स्वराशि का होकर बैठा है। यानी कि जब जब कोई भी ग्रह षष्ठेश हो जाए, उसका संबंध लग्न से हो जाए, तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में बीमारी घेर ही लेती है। सबसे पहला काम अपने खान-पान का ध्यान रखिए। सुबह के समय कुछ भी खाने से पहले एक गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच जो है आप नींबू का रस, दो चुटकी दालचीनी डालकर उसका सेवन करिए, आपको लाभ मिलेगा। और अपनी कुंडली के हिसाब से सवा छह से सवा सात रत्ती तक का एक शुद्ध आपको मूंगा रत्न पहनना है। मूंगा रत्न पहनिएगा वही जो शुद्ध हो, ओरिजिनल हो। इसमें किसी योग्य विद्वान की भी सलाह आप ले सकते हैं।
ममता जी, आने वाले समय में आपका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक हो जाएगा। 2 जून के बाद आपके स्वास्थ्य में परिवर्तन अवश्य होगा। और ममता जी, एक बात आपको बता दूं कि जब भी आप सोएं तो आपका जो सराहना है वो हमेशा पूर्व या दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए, वरना आपके स्वास्थ्य की समस्या ठीक होने में काफी समय लग जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, अगले प्रश्न की ओर जाते हैं। मयंक जी हैं, बहुत स्वागत है आपका। और इनका जन्मांक हम तैयार करते हैं। यहां पर इन्होंने प्रश्न पूछा है कि इनका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। देखिए मयंक, आपको बता दूं कि आप सिंह लगन के हैं और कुंडली का जो सप्तम भाव है, जिससे हम स्पाउस के बारे में जानते हैं, जीवन साथी के बारे में जानते हैं, वो है कुंडली का सातवां भाव, सप्तम भाव। सप्तम भाव जब जब पीड़ित हो जाए, सप्तम भाव का कारक शुक्र पीड़ित हो जाए, सप्तम भाव में आने वाली राशि का जो स्वामी है वो कमजोर हो जाए, पीड़ित हो जाए, छठे आठवें बारहवें घर में चला जाए, तो दाम्पत्य जीवन गड़बड़ समझिएगा। कुछ इसी तरीके की युति आपकी पत्रिका में बनी हुई है। सातवें भाव का स्वामी शत्रु राशि में चला गया। सातवें भाव का स्वामी जो है वो कारक जो है वो भी शत्रु राशि में। सप्तम भाव, सातवां भाव पाप कर्तरी योग में। तो भाई दाम्पत्य जीवन में तो मयंक बाबू गड़बड़ काफी मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन आपको क्या करना है? आपको शुक्रवार का व्रत करना शुरू करना है, देवी गायत्री के महामंत्र का जाप करना है और शुक्रवार के दिन देवी लक्ष्मी को, प्रभु नारायण को साबूदाने की खीर का भोग लगाइए, इलायची और तुलसी पत्र डालकर, और छोटी कन्याओं को खिला दीजिए। ऐसा आप एक बार करके देखिएगा, लाभ मिलेगा, दाम्पत्य जीवन आपका सुखद होगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पूनम जी, बहुत स्वागत है आपका। और पूनम शर्मा हमसे कह रही हैं कि फ्यूचर कैसा रहेगा, जॉब लग सकती है या नहीं, ये जानना चाहती हैं। देखिए पूनम जी, यहां पर जो जन्मांक तैयार हुआ है उसके हिसाब से जून 2023 के बाद नौकरी लगने की संभावना प्रबल है। फ्यूचर आपका बहुत अच्छा है, लेकिन स्वास्थ्य की समस्या आपको बहुत परेशान करेगी। विशेष तौर पर आपको चेहरे से संबंधित, विशेष तौर पर दांतों से संबंधित परेशानी होने की संभावना बहुत ज्यादा है। हो सके तो नीम की पत्तियों का जो है आप थोड़ा सा पानी में उसे उबालकर उसका कुल्ला करिएगा, आपको लाभ मिल सकता है। स्किन की जो रोग हैं वो दूर होंगे और अपने नहाने वाले पानी में भी आप नीम की पत्तियां डालकर नहाएं तो लाभ मिलेगा। एक सवा छह से सवा सात रत्ती तक का शुद्ध मोती आप सोमवार की शाम पहन लीजिए, लाभ बहुत होगा।
अगले दर्शक की ओर चलते हैं मित्रों। उन्होंने हमसे प्रश्न पूछा है, आ, इनका नाम है कौशल भारद्वाज। बहुत स्वागत है भैया आपका। ये कह रहे हैं राधे राधे गुरुजी, जय श्री राधे भैया। और ये कह रहे हैं कि इनका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस करूं या जिसमें मुझे कोई सफलता मिल सके। कौशल जी आपका भी जन्मांक हम तैयार करते हैं, रुकिए। तो भैया यहाँ पर मैं आपको बताऊं, सूर्य, राहु, शनि और बुध की युति दशम भाव में है, सिंह लगन के हैं आप, मकर आपकी राशि है। राशि से द्वितीय भाव के अंदर यानी कि उतरती हुई साढ़े साती के प्रभाव में विशेष तौर पर इस समय आप अपना कोई नया कार्य शुरू ना करें, कोई हैवी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल ना करिएगा, वरना दिक्कत होगी। इस समय आप किसी के साथ मिलकर कार्य करें, इंडिविजुअली यानी कि स्वयं अपना कार्य शुरू ना करें तो बेहतर होगा। मंगल, गुरु और शुक्र की युति आपके एकादश भाव में, ऐसे में आप जमीन जायदाद से संबंधित कुछ काम कर सकते हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ काम कर सकते हैं, तो लाभ की संभावना अधिक होगी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं मित्रों। मित्रों आपके मन में भी यदि कोई प्रश्न है तो आप हमारी सुबह छह बज के पैंतीस मिनट जो लाइव स्ट्रीम होती है jyotish guru की, उस समय आप अपने प्रश्न वहां पर हमारे साथ साझा करिए, हर प्रश्न का जवाब देंगे। अगला प्रश्न हमारे साथ साझा किया है हरि करण जी ने, बहुत स्वागत है आपका। और इनका प्रश्न ये है कि गुरुजी मेरी सरकारी नौकरी कब तक लगेगी और फ्यूचर कैसा रहेगा। बिल्कुल बताते हैं हरिकरण जी, आपका जन्मांक तैयार हो रहा है। देखिए हरिकरण जी, यहां पर कर्क लगन की पत्रिका और आपकी जो राशि है सो राशि का चंद्रमा कर्क राशि में ही है, तो कर्क लगन की पत्रिका, कर्क आपकी राशि, राशि से अष्टम भाव में शनि का गोचर, कहीं ना कहीं आप भी शनि की ढैया के प्रभाव में हैं। हर कार्य में विलंब, हर कार्य में परेशानी, हर कार्य में दुविधा, संशय, चिंता बनी हुई है। क्या करें भाई? कर्क राशि और कर्क लगन के अंदर शनि सप्तमेश और अष्टमेश हैं, तो ऐसे में शनि की पूजा, शनि के मंत्रों का जाप किसी योग्य विद्वान से आप करवा लीजिए, लाभ दिखेगा। हो सके तो भगवान शिव के मंदिर में एक जो है लोटे के अंदर जल भरिए, एक बेलपत्र डालिए, एक धारा के साथ यह जल अर्पित करिए। सोमवार की शाम प्रदोष काल में, यानी आज ही के दिन आप ये शाम को लगभग 6 से 7 के बीच में करके देखिएगा, लाभ मिलेगा।
अगले प्रश्न की ओर चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न संतोष ठाकुर जी ने हमसे प्रश्न पूछा है और इनका जन्मांक हम तैयार करते हैं। संतोष जी पूछ रहे हैं कि सक्सेस के बारे में ये लगातार हार्ड वर्किंग कर रहे हैं लेकिन कुछ प्राप्ति नहीं हो पा रही है और कैसे सुधार हो सकता है, कैसे इन्हें कुछ कृपा की प्राप्ति हो सकती है, ये जानना चाहते हैं। देखिए संतोष जी, आपको बता दूं कि आपकी पत्रिका के हिसाब से कर्क लगन की आपकी पत्रिका, सप्तमेश और अष्टमेश शनि आपके लग्न में, सूर्य बुध की युति आपके तीसरे घर में और तुला आपकी राशि है, राहु चंद्रमा का ग्रहण योग है आपके चौथे घर में। सबसे पहले तो छोटी-छोटी बातों को लेकर चिंता करना बंद करिए। सोते समय अपना सिराना पूर्व दिशा में रखिए। हो सके तो सवा छह से सवा सात रत्ती तक का शुद्ध पुखराज रत्न अपने दाएं हाथ की तर्जनी उंगली में आप पहनिए, लाभ मिलेगा। आने वाला समय आपके लिए काफी बेहतरीन साबित होगा। तब तक आप ये छोटा सा उपाय करिएगा। सुबह के समय पीले मीठे चावल जरूरतमंद लोगों को बांटना शुरू कर दीजिए, आपका कार्य बन जाएगा। रचना गौतम जुड़ी हैं, बहुत स्वागत है आपका। इनका भी प्रश्न लेते हैं। इन्होंने पूछा है कि पंडित जी मेरी सारी जमीन कोर्ट के विवाद में फंसी है, कब तक ठीक होगा ये सब, बहुत परेशानी है। बिल्कुल रचना जी, आपको बताते हैं क्यों आपके साथ ऐसा हुआ और ये सब दिक्कत कब खत्म होगी बताते हैं, निश्चिंत रहिए। देखिए, जो आपने जन्मांक हमें दिया उसके हिसाब से यहां पर रचना गौतम जी मेष लगन की पत्रिका, और आपके साथ ऐसा क्यों हुआ वो भी जरूर जान लीजिए। भूमि भवन का कारक मंगल जब शनि से पीड़ित हो जाए, राहु से ग्रसित हो जाए या फिर अंश वाइज डिग्री वाइज कुछ कम हो जाए तो ऐसी समस्या हो जाती है। चौथा घर पीड़ित हो जाए, मकान का, जमीन का, जायदाद का पीड़ित हो जाए ये घर, तो भी ऐसी समस्या होती है। भाई आपकी मेष लगन की पत्रिका है, गुरु और केतु की युति है, सप्तम भाव में राहु, सूर्य के ऊपर राहु की दृष्टि, शनि अपनी समसप्तक दृष्टि से संबंध बनाए हुए मंगल से, तो यहां गड़बड़ी का योग ज्यादा है। चंद्रमा नीच का होके आठवें घर में, रचना जी, हर तरीके से यहां समस्या ही समस्या बनी हुई है, लेकिन आपको क्या करना है, शुक्ल पक्ष के मंगलवार का व्रत रखना है। देवी दुर्गा की अष्टमी वाली तिथि पर आप उनके मंदिर जाएं, उन्हें एक नारियल, एक चुनरी और पीली मिठाई या लाल मिठाई अर्पित करें। मिठाई फिर छोटी कन्याओं में बांट दें। अपने घर की दक्षिण दिशा में हनुमान जी का आशीर्वाद देते हुए एक चित्र लगाइए और हो सके तो अपने घर की दक्षिण दिशा में या फिर विवादित जो विवादित जो जमीन है वहां पर आप जो है एक पिरामिड लगाइएगा, लाभ मिलेगा। और किसी योग्य विद्वान से मंगल यंत्र को पूर्ण रूप से सिद्ध करा के उस विवादित जमीन पर या जमीन के नीचे आप उसे गाड़ दीजिए, लाभ मिलेगा। अशोक शर्मा जी जुड़े हैं, बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं मेरे बेटे का जन्म इन्होंने दिया है, सरकारी नौकरी है या नहीं? देखिए, सरकारी नौकरी की प्राप्ति तो प्रबल है, लेकिन विलंब बहुत है। 2024 के दिसंबर के बाद ही कुछ ऐसा दिखाई देता है। तब तक आप क्या करेंगे? तब तक आप अपने बच्चे से कहिए प्रयासरत रहें, एफर्ट करते रहें, कोई दिक्कत नहीं है। सुबह के समय सूर्य नारायण की आराधना करें तो लाभ निश्चित तौर पे होगा। खुशप्रीत कौर जुड़ी हैं, बहुत स्वागत है आपका। इनका भी प्रश्न लेते हैं और इनका प्रश्न है कि गुरुजी ये बताएं सरकारी नौकरी कब मिलेगी और उपाय बताएं। खुशप्रीत जी देखिए, जब भी आप कोई प्रश्न करें मैं बार-बार यही कहता हूं, जन्म की तारीख, दिन, महीना, साल, समय और स्थान, आप इसे सही तरीके से लिखिएगा अपने नाम के साथ, आपके प्रश्न का जवाब आपको अवश्य देंगे। फिर भी आप प्रश्नानुसार आपको बताने की कोशिश करते हैं कि गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ जाने का योग थोड़ा मुझे कम दिखाई देता है, तो इसलिए हो सके तो आप अपना कोई काम शुरू करें तो आपके लिए बेहतर होगा। मई 2023 के बाद आपके लिए समय काफी परिवर्तन लेकर आएगा। तब तक के लिए आप भगवान शिव की उपासना करें। नमः शिवाय मंत्र का 108 बार सोने से पहले जाप आपको जरूर करना है। सीमा जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। इनका भी एक प्रश्न है, ये कह रहे हैं कि इनका बेटा 4 साल का हो गया है, बच्चे के बोलने को लेकर ये थोड़ा सा परेशान है, निश्चिंत रहिए। देखिए, आपके जन्मांक के अनुसार मैं आपको बताऊं आ, सीमा जी, यहां पर जो बच्चे की पत्रिका तैयार हुई है वो वृश्चिक लगन की लग्न में गुरु। निश्चिंत रहिए, आप बेफिक्र रहिए, ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। द्वितीय भाव में धनु राशि के अंदर शनि, द्वितीय भाव का स्वामी जो बृहस्पति है वो लग्न के अंदर है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। शुक्र और केतु की युति तीसरे घर में, सूर्य चंद्रमा की युति चौथे घर में। अमावस्या के दिन अपने बच्चे के हाथ से जरूरतमंद लोगों को अन्न का दान कराएं और हो सके तो थोड़ा सा शहद देवी सरस्वती के आगे रखकर एंग मंत्र का 108 बार जाप करके प्रतिदिन अपने बच्चे को थोड़ा सा शहद चटा दें तो आपको लाभ मिलेगा। एक दूसरे दर्शक हैं हमारे साथ, इनका प्रश्न है, सावन है ये, बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं गुरुजी मेरे फ्यूचर के बारे में बताएं, फौरन जाना चाहता हूं, क्या इस साल जा सकता हूं? बिल्कुल बताते हैं सावन, आपका जन्मांक भी तैयार करते हैं और आपको जवाब भी देते हैं। देखिए यहां पर आपके फौरन जाने के बड़े प्रबल योग हैं, निश्चिंत रहिए और आप अवश्य जाएंगे, लेकिन इस सितंबर 2023 के बाद ही ऐसा योग होगा जब अक्टूबर 2023 में राहु का परिवर्तन होगा। उसके बाद आप विशेष तौर पर लाभ की प्राप्ति भी होगी। आने वाला समय उत्तम है। अमावस्या के दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को गेहूं और गुड़ का दान कर देना और हो सके तो हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू कर दीजिए। सावन, आपका कार्य सिद्ध होगा। सुजल गायकवाड़ जुड़े, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं कि नीट परीक्षा के प्रवेश के लिए ये जानना चाहते हैं और भविष्य कैसा रहेगा। देखिए सुजल, आपका जन्मांक हम तैयार करते हैं और आपको बताते हैं कि देखिए आपका जन्मांक तैयार। सिंह लगन की पत्रिका, सिंह आपकी राशि, स्वराशि का शनि आपकी कुंडली के सप्तम भाव में, नीच का मंगल आपकी कुंडली के बारहवें भाव में। सूर्य नीच का होकर गुरु और शुक्र और राहु के साथ तीसरे भाव के अंदर युति कर रहा है। बहुत ज्यादा आपको एफर्ट्स करने हैं, अंत तो गत्वा आपको लाभ की प्राप्ति नहीं होगी, ये ध्यान रखिए। जरा सी भी चूक हुई, जरा सी भी लापरवाही हुई, आपका कार्य विफल हो जाएगा। भगवान सूर्य की उपासना करना आपके लिए बहुत ज्यादा अमृतमयी रहेगा, लाभकारी रहेगा। सुबह के समय कम से कम 3 बार आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, हो सके तो नेत्रहीन लोगों की सेवा करें और पिता से अपने संबंधों को मधुर रखिएगा, तब यह कार्य सिद्ध होगा। सिमरन कौर जुड़ी हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये कह रही हैं कि सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं। सिमरन जी, आपका भी जन्मांक हम तैयार कर लेते हैं। देखिए आपके जन्मांक के हिसाब से मैं आपको बता दूं कि यहां पर सरकारी नौकरी मिलने की संभावनाएं थोड़ा सा मुझे कम नजर आती हैं। आप सिमरन जी अपना कोई कार्य शुरू करें, बुटीक से रिलेटेड, कपड़े से रिलेटेड, धागे से रिलेटेड कोई आप कार्य करेंगी तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। और करीब करीब फरवरी 2024 तक आपको सफलता मिलने का प्रबल योग दिखाई दे रहा है। शीलम अर्घरी जुड़े हैं हमारे साथ, बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं कि सर मुझे भी कुछ बता दीजिए, मेरी फैमिली बहुत परेशान है और आईएएस की पढ़ाई करने के लिए घर में कोई प्रॉब्लम है, इनको हो नहीं पा रही है, इनकी समस्या काफ़ी बनी बड़ी हुई है, तो ये समस्या को ख़त्म करना चाहते हैं और क्या ये आईएएस बन पाएंगे, ये जानना चाहते हैं। देखिए मैं आपको बताऊं शीलम जी, सबसे पहले पूर्ण रूप से आप अपनी जानकारी सुबह छह बज के पैंतीस मिनट पर jyotish guru की लाइव स्ट्रीमिंग पर ज़ी न्यूज़ के यूट्यूब चैनल पर आप जाइए, वहां jyotish guru की लाइव स्ट्रीमिंग पर आप जाइएगा, वहां पर आप अपना प्रश्न अपने जन्मांक के साथ पूर्ण रूप से लिख दीजिए, जो आपकी समस्या है आपके प्रश्न का जवाब देंगे। रमेश प्रसाद जुड़े, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं शादी कब तक होगी, ये जानना चाहते हैं। रमेश जी देखिए, आपको मैं बता दूं, आपके जन्मांक के हिसाब से विवाह होने का योग इस अप्रैल के बाद बनेगा। हो सके तो शुक्रवार के दिन, हो सके तो शुक्रवार के दिन आप लक्ष्मी आराधना करिएगा, शुक्र के वैदिक मंत्रों का जाप आप कर लीजिए और एक भोजपत्र पर किसी योग्य विद्वान से शुक्र यंत्र को सफेद चंदन से बनवाकर अपनी बाईं जो है भुजा पर आप पहन लीजिए, आपको लाभ होगा। मित्रों अब अपने लास्ट प्रश्न को लेते हैं। राजा पांडे हैं, बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं सर पर कौवा अगर बैठ जाए या चोंच मार दे तो ये अशुभ होता है या शुभ? देखिए राजा, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि हमारा जो सर है इस स्थान पर होता है हमारा सहस्त्रार चक्र, और उस जगह को हमें बिल्कुल पवित्र और शुद्ध रखना होता है ताकि हम किसी भी चीज का योग का, मेडिटेशन का जब ध्यान करते हैं तो वो हमेशा आसानी से हो जाए, उसमें कोई परेशानी ना हो। ऐसे में कौवा जो है वो शनि का कारक माना जाता है और अगर वो सर पे चोंच मार दे तो देखिए चोट लगने की संभावना की दृष्टि से तो वो ठीक नहीं है। ऐसा आप करिएगा, आपके साथ अगर ऐसा घटित हो गया है तो आप जरूरतमंद किसी निर्धन व्यक्ति को शनिवार की शाम सरसों के तेल का बना हुआ खाना खिला दीजिएगा और शनि चालीसा पढ़िएगा और बेफिक्र हो जाइए, ईश्वर की कृपा बनी रहेगी। तो मित्रों आज हमने छह बज के पैंतीस मिनट पर जो प्रश्न हमारे साथ jyotish guru की लाइव स्ट्रीमिंग पर साझा किए थे लोगों ने, उन सभी प्रश्नों का जवाब हमने दे दिया। आपके मन में भी यदि कोई प्रश्न है तो छह बज के पैंतीस मिनट पर हमारी लाइव स्ट्रीमिंग पर प्रश्न अपना जरूर साझा कीजिएगा। दीजिए इजाजत, जुड़े रहिए jyotish guru के साथ ज़ी न्यूज़ पर। नमस्कार।